नमस्कार, आप देख रहे हैं City Post Live और आपके साथ मैं हूं कंचन। हाल के दिनों में बीजेपी के रियल शत्रु साबित हो रहे shatrughan sinha का दर्द आखिरकार उनकी जुबान पर आ ही गया है। शॉटगन shatrughan sinha ने दर्द बयां करते हुए कहा है कि अगर किसी टीवी एक्ट्रेस को मानव संसाधन मंत्री बनाना था तो हम क्या बुरे थे। जाहिर तौर पर तंज स्मृति ईरानी पर था और निशाना पीएम मोदी पर। एक निजी समाचार चैनल के कार्यक्रम में shatrughan sinha ने जब केंद्रीय मंत्री न बनाए जाने को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने तंज कसते हुए कहा कि मंत्री बनाना प्रधानमंत्री का विशेषाधिकार है, लेकिन क्या किसी टेलीविजन एक्ट्रेस को सीधे मानव संसाधन विकास मंत्रालय की जिम्मेदारी दे देना कहां तक उचित है। shatrughan sinha ने इसके साथ ही बीजेपी को अपनी पार्टी बताते हुए कहा कि उन्होंने कभी पार्टी के खिलाफ नहीं बोला, अब भी पार्टी के खिलाफ नहीं बोल रहे हैं, बल्कि पार्टी को आईना दिखा रहे हैं। उन्होंने कहा कि मैं सच बोलता रहा हूं और बोलता रहूंगा। बता दें कि shatrughan sinha इससे पहले भी मोदी सरकार पर प्रहार करते रहे हैं। इससे पहले बीते शुक्रवार को भी उन्होंने नरेंद्र मोदी ने केंद्र सरकार पर 10% आरक्षण, सीबीआई मामले और विपक्षी नेताओं, खास तौर पर आरजेडी नेता लालू प्रसाद के खिलाफ प्रतिशोध की राजनीति को लेकर हमला बोला था। बीजेपी और पीएम मोदी सहित भाजपा के शीर्ष नेतृत्व पर लगातार हमलावर रहने वाले shatrughan sinha के इस ताजा बयान के बाद राजनीति गर्म है। City Post Live की इस रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। ज्यादा जानकारी के लिए लॉगिन कीजिए City Post live dot com. बस एक क्लिक में सभी खबरें।